तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल B1 Information में। आज हम बात करेंगे सूरण के पौधे के बारे में, सूरण की खेती कैसे करें। कम लागत में ज़्यादा मात्रा में मुनाफा देने वाली ये एक सूरण की सब्जी है। हमने कुछ सूरण के पौधे लगाए हुए हैं खेत में। सूरण काफ़ी रोग को ठीक करने में प्रथम स्थान रखता है। ख़ास तौर पर ये एनीमिया रोग और कैंसर रोग को बिल्कुल सफा दफा कर देता है। इसके पत्तों में रेसिपियाँ पाया जाता है। इनके पत्तों को अगर इंसान भी खा ले, खा लेता है तो उसके, इसके मुँह में छाले पड़ जाते हैं। इसके पत्तों में रेसिपियाँ पाया जाता है। सूरण के पौधों के पत्तों में रेसिपियाँ पाया जाता है। अगर इंसान इनके पत्तों को खा लेता है तो मुँह में छाले उगस जाते हैं, फंफोड़े पड़ जाते हैं जीभ पर। ये मतलब पत्तों में भी बहुत जहर पाया जाता है, लेकिन ख़ास तौर पर ये एक औषधीय पौधे के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि ये ज़मीन के अंदर कम से कम कम से कम पंद्रह से बीस किलोग्राम तक ज़मीन में बैठ जाता है। ख़ास तौर पर ये दोमट मिट्टी होती है, उसमें ज़्यादा बैठता है। दोमट मिट्टी में ज़्यादा मात्रा में बैठते हैं, लेकिन हमने कुछ पौधे रेतीली मिट्टी हैं, इसमें लगाए हुए हैं। रेतीली मिट्टी में भी बैठ जाते हैं, थोड़ा बहुत फ़र्क रहता है, लेकिन ख़ास तौर पर ये दोमट मिट्टी को ज़्यादा प्रभाव करता है, दोमट मिट्टी में ज़्यादा बैठता है और ये कम से कम पंद्रह से बीस के जी बैठ जाता है। इसकी खेती करने के लिए जो सूरण होता है उसके टुकड़े कर कर सूरण से जो आँख निकली हुई होती हैं उन आँखों को अलग अलग करके ये जो हमने मिट्टी के ये बना रखे हैं, ये तैयार करके उन जो सूरण की आँखें होती हैं, खंडा करते हैं सूरण का, उनको एक एक दो दो फीट पे ऐसे काट देते हैं और कुछ ही दिन में पंद्रह से पच्चीस दिन में सूरण के पौधे की आँखें निकलने लगती हैं। इतनी दूरी पर दूरी पर सूरण के पौधे लगाए जाते हैं। सूरण के पौधे निकलने के बाद इनके पत्ते थोड़े दिन में खुलने लगते हैं, जैसे इनके ये पत्ते खुल गए सूरण के, और ये दूर से काफ़ी अच्छा दिखता है, जैसे कोई छोटा पेड़ होता है ना, जैसे अभी आम की आम्रपाली के जो पौधे चल रहे हैं आम के, वो बहुत छोटे छोटे होते हैं। ये सूरण का पौधा भी कम से कम सात आठ फीट लंबा होता है, लेकिन ये जो सूरण का पौधा है आम की आम्रपाली किस्म जैसा दिखता है, बहुत पेड़ जैसा ही दिखता है, क्योंकि इसका तना बहुत कोमल होता है, ये आसानी से टूट जाता है, खोखला होता है इसका तना और पेड़ जैसा दिखता है, काफ़ी अच्छा दिखता है। तो मैं सर ये है, तो सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।